पूर्णिंग जैमाजादी आज हम अपना नया टूर स्टार्ट कर रहे हैं जो की है वहिष्ण देवी के लिए करेंगे कल हम शाम को पीकाने से बस से चले थे और शुबह 9 वजे जम्मू पहुचका है वहां से एक टेक्सी करी है जो भी हम कट्रा दा रहे हैं जम्मू से कट्रा का रस्ता करीब करीब एक से डीड़ गंटे लगता है और रोड भी काफी अच्छी बन गई है फोल्डें माल रोड़ पाल रोड़ गंटे लगता है झाल झाल कटर दाने के लिए काफी सारे उप्शिंस हैं अगर आपको जम्मू से कटरा के ट्रेंद लेड़ी तो रस्ते बहुत ही चुपसूरत रस्ता है और बहुत ही अच्छी नेचर की सीनरी देखने मिलती है अगर आपका कुछ टाइमिंग ऐसा बैट रहे है तो आप जम्मू से कट कर्फ्यू वाला महूल था कल शाम कोई कर्फ्यू अटा है तो आज लोकल ट्रांसफोर्ट था वह इतना अच्छे तरह से चालो नहीं हुआ अगर आप इन्हों लेते हैं तो 1201 का रेट है और आउने इसी कोई को पालिस लेते हैं तो कि 1100 या 1200 का रेट है हमका तोल आपको अपने देना पड़ेगा डेट गंटे का सफ़र काफी अच्छा सफ़ार है और इसमें भी काफी अच्छी रोडस है डेट गंटे में आप कट्रा पहुंच जाएंगे अभी हम दस्ते में हैं हम जारे हैं कट्रा की तरह अब हम पहुंच के अथे कट्रा जमू से पहुंचने हम अंको लगे फूरे तेट गंटे हम कट्रा पहुंचने कवाद हम पहुंचे यहां निहारे का कॉंपलेक्स है बहुत बड़ा कॉंपलेक्स है इसमें सारी सुषणाय आपको मिल जाएगी डॉलमेटरी है फोर्थ बेड वाला बेड रूम है और लॉक रूम है रेस्टोरेंट है बैंक है एकिम है यातरा परची काउंटर है तो सब प्रकार की सुधाय आपको इस निहारी का कॉंपलेक्स हमेर जाएगी काफी अच्छा कॉंपलेक्स है यहां भी हमने एक रूम लिया था और प्रेशना को के क्लॉक रूम में सामानक लिया और यातरा परची भी यहीं से ले लिये और दोपर के बदे रहें तीन तो बस यातरा शुरू कर रहे हैं यहां से चड़ाई उपर साड़े बारा किलोमेंटर की चड़ाई है तो देखते हैं कब तक पहुंचते हैं आपको और निहारी का कॉं कॉंप्लेक्स मैं आपको दिखा लेता हूँ तो यह है एंट्रेंस लीचे से यातरा स्टार्ट करने का तो बमने स्टार्ट कर दी है उपर चड़ाई हमने शाम चार वगे उपर के लिए चलना स्टार्ट किया था और अभी हो रहा है क्राइम शाम के छे अभी हम हम दो ही किलोमेटर आपाए हैं आराम से इंज्वाई करते हों अभी थोड़ी डिफिकल्ट है चोड़ाई आप तो अर्थकौवारी तक आने के लिए थो रास्ते एक ताड़ा कोट और एक पूराना रास्ता तो भी हम अर्थकौवारी तक पूराने तक जाने के लिए बाकी वेवस्ता बहुत अच्छी है पूर आरं तीन शेड कवर आए जो नया रास्ता मैं आपको बता रहे यह वह रास्ता है और काफी इसमें लाइच्स की बीवस्ता काफी अच्छी है पूरे टाइम बजन चलते रहते हैं, चैल बेल लगी रहती है, और रास्ते में वेश्टन जईव श्राइन ब्रोड के काफी सारे चोड़ी कियास्त कॉर शॉप्स और रेस्टोरेंट भी हैं जो आपको बहुत ही कम कीमत पर बहुत ही अच्छा और बिल्कुल स्वादिस्थ ख आज तारीक है 11 अगस्त और समय हो रहा है सुबह के नौ और कल हम शाम को चार बजे कटरा से चलना शुरू किया थे और चार बजे के बाद बीच में काफी स्टॉप लिए और आदा एकंटा बीच में कुछ प्रॉलमों के ज़ना उके भी थे उसके बाद भी हम बाड़ा सबसे बा-डर बजे लिए असानिए दाज की 12 बजे है यह बजाने बंद हो लकिन पूरा मंके खलाता पूरा मंदिर न काकी हा त्रीबी में बीच में रात को कि अराथ को आरा बजे तक में रात कों मे यह ज़कर सब उखें अ बस सुबह उठें बहुत नहीं से कले चाए चड़ाई कि अगर में बात करूं तो एक क्यारा से दो आर्धकुमारी तक हम पुराने रास्ते सा आये थे नेया तारगर कोट वाला रास्ता बहुत है तो थोड़ी ठफ थी चड़ाई और अर्धकुमारी वाज जो नया हिंकोटी का रास्ता कोड़ा है उनोने वह एक किलमेटर चोटा भी और मुकाबले पुराने वाल रास्ते के तोड़ा आसान भी है तो अब जब ही भी आए हमकोटी वाले रास्ते से आए और वहां से आपको अद्कुमार से इलेक्ट्रिक गाड़ियां में मिल जाएगी अब कट्रा से अद्कुमार तक पाल की गोड़े रासकते हैं वहां से आप इलेक्ट्रिक गाड़ियां ले सकते हैं या पैदाल आना चाहे तो कदिल बार सकते हैं मैं आपको भी नजारा दिखाता हूँ मेरे पीछे है इनी गौली बावन से माता वैश्ट नदेवी मंदिर का नजारा और यह काफी बादल भी हो रखें भी बहुत भी खूबशूरत नजार आए यहां उपर बादलो के अंदर है बहरु कुट्या बहरु जी का मंदिर है उपर जो भी कलब बादलो से किरी हुई है यहां उपर तीन बावन एक तो बावन मेन बावन कंप्लेक्स है दूसरा वेश्ट नजारा वेश्णवी औरा गौर्य भावन ए तीसरा मनुकामना भावन है तो मेन बावन में भी और वैश्णवि गौरिवववन में आपको भावन more लेड़ और जाएगी तो यह रूट है जाने के लिए यहां गेट नंबर 3 मिलेगा आपको अंदर जैसे आप मंदी तरफ जाएंगे वहीं उसके पास यह एक लॉकर रूम है उस लॉकर रूम है उसने समा नख देए गेट नंबर 3 आपको यहां पास मिलेगा उसके बार तोड़ा और आगे अंदर डाल देते हैं और फिर चेकिंग करके साइट में कर देते हैं बहुत लंबर चलना पड़ता कि नंबर 3 से कोशिचे करें गेट नंबर 5 से ही जाएं गाद काना के लिए नाप पाधम कार धार है ज़ाएं बहरू बंदुरस के साइट ह। भव मंधिर हां किबल कार ले इज हर 5 रण जाती है वह बंदुर्प कलिए जो रुपय किराय आने जाने का केबल कार भी काफी अच्छी है दो क्लिमेटरियां से बेरोमंडेर और काफी खड़ी चड़ाई है तो काफी टफ रहता है असको चाथा बेरोमंडे जाना की बहुत ज़रूरी है वेश्चन दिए वेश्चन के बाद इसलिए केबल कार अच्छ आप्सेन है बेरोमंडे जाना के लिए आप्सेन है बेरोमंडे जाना के लिए अब हम पॉल्च गें बेरोमंडेर बहुत ही सुन्दर नजारा यहां से भी रोपेस है तीन मिट लगे रोपे माने में बहुत ही खुब्सूरत नजारा यह है बहुत ही बेरोमंडेर आप देखने सामने यहां आपको इन राम बाक्त जानी को सुच्पोलो सा बचके चलना पड़ेगा बयंकर बारिश कोईट है स्टार्ट हो गई स्टार्ट करना स्टार्ट किया था तब मौसम काफी खराब हो रहा था और अब बयंकर बारिश हो रिजशा आप देख रहे हो कुछ भी नहीं दिख रहा है इतना फॉग हो गया है बार अपना क्लाउड यह कुछ भी निकरा सर्फ बारिश ही बारिश से दोगी है ओपर बहरा मंदर से भी आप सीदा नीचे जा सकते हैं वहां से किलो मोटर तोड़ा रास्ता कम भी पड़ता है लेकिन हमारा सामान चोकि नीचे मंदिर मतागल मंदिर बावन में लौकर रोम में था तो इसलिए मैं केबलकर से वापिस नीच आना पड़ा और सामान लेके हम नीचे की यात्रा शुरू करें तो यह था मेरा अभी तक का वीडियो को कट्रा से बावन तक और बैरो मंदर से वापिस कट्रा तक का और आगे यात्रा जाली रहेगी नेक्स वीडियो में अपन चलेंगे पट्ने टॉप और अगर आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और शेयर करें और अगर आप ने भी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल पर वीडिट रिप लॉक्स को थैंक यू